हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का Dayal Study पे हार्दिक स्वागत है। और आज हम आरआरबी NTPC और LEVEL1 जिसे ग्रुप डी बोला जाता है उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने वाले हैं। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आज हम मैथ का करेंगे, जिसे हम अलग-अलग पार्ट करके आपको कराएंगे। रीजनिंग का अलग कराएंगे, मैथ का अलग कराएंगे और जीके जीएस जिसे बोला जाता है वो अलग कराएंगे। तो आज हम मैथ का क्वेश्चन लिए हैं और मैथ का क्या-क्या क्वेश्चन है आप देख लीजिए। और मैथ के क्वेश्चन में यही सब हम लिए हैं। और ये जो पेपर लिए हैं आप घबराएं नहीं, इसको करने के बाद यदि आपसे क्वेश्चन नहीं भी बनता है, दस क्वेश्चन हम लिए हैं, ज़्यादा नहीं है, इसमें से यदि आपको नहीं भी बनता है तो आप घबराएं नहीं, क्योंकि ये जो सेट है ये सेट ही काफ़ी टफ सेट हम लिए हैं। तो आपसे नहीं बना यानी समझ लीजिए और लोगों से नहीं बना होगा, इसका मतलब आप फ्रस्ट्रेट नहीं होइएगा। और ये थोड़ा टफ सीट का हम क्वेश्चन लिए हैं, जो शिफ्ट है, जो टफ शिफ्ट आया था उसमें। और यदि इसमें आप seventy, seventy, seventy five percent question भी कर जाते हैं तो समझिए बहुत ही अच्छी आपकी तैयारी है। और नॉर्मलाइजेशन में सबसे ज़्यादा अंक बढ़े हैं इसी शिफ्ट से। तो चलिए देख लेते हैं क्या है क्वेश्चन, क्या आया है। और आगे बढ़ने से पहले आप सबको बता दें कि जो नए लोग हैं वो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, ताकि हर, हर आदमी जो तैयारी कर रहा है वो इसका फ़ायदा उठा सके। और चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन है क्या। तो क्वेश्चन है, देखिए पहला क्वेश्चन हम ले लेते हैं और सॉल्व करने की कोशिश करते हैं क्या आता है आंसर। तो आपका पहला क्वेश्चन है, find the length of the largest rod that can be placed in a room sixteen metre long, twelve metre broad and ten into two by three metre high. Hindi वाले समझ लें क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है कि एक रूम है, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा, लंबा से लंबा यानी बड़ा से बड़ा, कितने बड़ा, ज़्यादा से ज़्यादा लंबा आपसे पूछा जा रहा है, अधिक से अधिक कितना लंबा रॉड है उसे रखा जा सकता है रूम में। और रूम की आपको लेंथ दी गई है, लेंथ आपको दी गई है सोलह मीटर और आपको विड्थ दी गई है जिसे च-, आप चौड़ाई समझिए वो दी है बारह मीटर। और आपका जो हाइट है वो टेन से ही टू बाई थ्री मीटर है। और आपको बोला जा रहा है कि बड़ा से बड़ा हम क्या रख सकते हैं। तो देखिए, ऐसा क्वेश्चन करने के लिए आप सबसे अच्छा तरीका समझिए। सबसे पहले आप इसे रियल लाइफ से रिलेट करना सीखिए। कोई भी क्वेश्चन आप सबसे पहले रियल लाइफ से रिलेट करना चाहिए, सीखिए। और यदि आप रियल लाइफ से रिलेट कर लेंगे क्वेश्चन को तो आपके दिमाग में काफ़ी लंबे समय तक रहेगा। काफ़ी लंबे समय क्या, हम तो बोलते हैं कि हमेशा रहेगा। अब देखिए कैसे आपको लेंथ दिया है 16 मीटर और विड्थ दिया है 12 मीटर और आपका जो हाइट है जिसे ऊंचाई बोला जाता है वो 10 सही दो बटे तीन मीटर दिया गया है। तो आप <clears throat> अपना कमरा समझिए, जिस कमरे में आप बैठे हैं उसकी कुछ न कुछ लेंथ होगी और विड्थ होगी। विड्थ से लेंथ हमेशा बड़ी होगी, आप समझ रहे हैं। और हाइट जो है वो भी दी गई है और हाइट यहाँ पे इसे जब आप प्रॉपर सॉल्व करेंगे हाइट को, पहले दिया है दस सही दो बट्टे तीन, आप जिसे प्रॉपर सॉल्व करेंगे तो दस तिहाई तीस दो बत्तीस, यानी बत्तीस बटे तीन आपका आ जाएगा और किसमें आ जाएगा, मीटर में। तो ये आपकी हाइट आ जाएगी। तो अब इसे आगे देख लेते हैं सॉल्व कैसे करेंगे, ज़्यादा समय न लेते हुए। देखिए, यानी एक तरह से हमको डायगोनली उसे फिट करेंगे। यदि हम रूम में डायगोनली रॉड को प्लेस करेंगे तो वही रॉड सबसे बड़ी होगी। अब यदि आपको रेक्टेंगल आप समझिए, और रेक्टेंगल तो टू डी हो जाता है रूम, जबकि थ्री डी है। तो आप क्यूबॉइड समझिए, क्यूबॉइड है, क्यूबॉइड में ज़्यादा से ज़्यादा लंबा हम रॉड डाल सकते हैं। कैसे, यदि हम टॉप किसकी किसी एक टॉप को पकड़िए और एक बॉटम को उसके अपोजिट पकड़िए और जो रॉड आप प्लेस करेंगे उन दोनों के बीच में, वो रॉड आपकी सबसे बड़ी होगी। तो चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन ये होता कैसे है। इसका निकालने का सबसे आसान तरीका है, आप रूट लेंगे और रूट में आपकी जो लेंथ दी गई है उसका स्क्वायर करेंगे, फिर प्लस आपकी जो विड्थ दी गई है उसका स्क्वायर करेंगे, प्लस आपका जो हाइट दिया गया है आप उसका स्क्वायर करेंगे। तो जब आप इसका स्क्वायर करेंगे तो कहीं ना कहीं आप 16 का स्क्वायर करेंगे, तो 16 का स्क्वायर करेंगे प्लस आपका जो विड्थ दी गई है कितना, 12, तो 12 का स्क्वायर करेंगे प्लस आपका जो हाइट दिया गया है जिसे 10 सही दो बटे तीन बोला जा रहा है, उसको आप यदि प्रॉपर सॉल्व करेंगे तो आपका बत्तीस बटे तीन आ रहा है। तो आप कहीं ना कहीं बत्तीस बटे तीन का होल स्क्वायर करेंगे और जब इस सबको आप सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे पाएंगे कि आपका आंसर आएगा, आप ज़्यादा टेंशन नहीं कर सकते हैं, बाईस सही दो बटे तीन मीटर। तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी बाईस सही, यानी ऑप्शन नंबर सी।
बाईस से ही दो बटे तीन मीटर ज़्यादा से ज़्यादा लंबी रड होगी जिसे आप उस कमरे में रख सकते हैं और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। और चलिए आगे देख लेते हैं, आगे बढ़ते हैं क्या अगला क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन आप देखिए, अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है, A solid metallic cone of height 10 centimeter, radius of base 20 centimeter is melted to make a spherical to make a spherical ball each of 4 centimeter diameter. How many such ball can be made? यानी कहने का मतलब ये चाह रहा है, हिंदी वाले समझ लो, एक बार हिंदी में हम बता दे रहे हैं कि एक सॉलिड मेटालिक कोन है। कोन का मतलब आप हिंदी वाले समझ लें शंकु बोला जा रहा है, जिसका शेप इस साइड आपका शेप सो होता है शंकु का। समझ लें शंकु बनता कैसे है। देखिए ये आपका शंकु है, क्या है, शंकु है कि थोड़ा और हम अच्छा से बनाते हैं। ये आपका शंकु है, तो शंकु थ्री डी होता है, आप सब लोग जानते होंगे। तो यहाँ से आप यहाँ तक आएंगे तो ये आपकी हाइट हो जाएगी, और यहाँ से इसको मिलाएंगे तो ये आपकी रेडियस हो जाएगी। और ये जो आपकी तिरछी है, ये जो तिरछी लेंथ है ये वाली, ये कहीं ना कहीं आपकी तिरछी लेंथ है, इसे स्लेंट बोला जाता है। तो यहाँ पे बोला गया है कि जो कोन है, कोन, कोन को जब हम मेल्ट करके बाल बनाएंगे और हर बाल का जो डायमीटर है वो चार सेंटीमीटर होना चाहिए, तो कितने बाल बनेंगे ये हमसे पूछा गया है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे करेंगे। ऐसा क्वेश्चन करने के लिए जब आपको मेल्ट करके कोई दूसरा चीज़ बनाया जाता है ऐसा बोला जाएगा, तो आप सबसे अच्छा तरीका रहेगा कि आप सबसे पहले दोनों चीज़ों का जो मेल्ट किया जा रहा है उसका वॉल्यूम और जो नई चीज़ बनाई जा रही है, जैसे बाल बनाई जा रही है तो बाल की वॉल्यूम दोनों को इक्वल कर देंगे। और जब इक्वल कर देंगे तो आपसे <clears throat> कितने बाल बनेगा, जित-, जितने कितने बाल बनेगा, जिससे जिसको पूछा जा रहा है कितना बनेगा उसको डिवाइड कर देंगे जो आपकी जिसे मेल्ट किया जा रहा है उससे, तो आपकी नंबर ऑफ बाल निकल जाएगी, यानी जो नया बाल है वो कितना है ये निकल जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं कैसे होगा। कोन का वॉल्यूम आप जानते हैं, कोन की वॉल्यूम, वॉल्यूम क्या होती है, यानी शंकु की वॉल्यूम जिसे बोला जाता है। तो कोन की वॉल्यूम आपकी हो जाएगी, कोन की वॉल्यूम आपकी होगी one by three, one by three pi R square H. आप इसको बराबर कर देंगे किसके वॉल्यूम के, बाल की वॉल्यूम। देखिए बाल कहीं ना कहीं स्पेयर शेप में होती है और स्पेयर शेप का मतलब कहीं ना कहीं वो गोला होगी, और गोला की हमको क्या निकालना है, वॉल्यूम निकालना है। तो गोले की वॉल्यूम कैसे निकलेगी, चार बटे तीन पाई, और गोला में तो कहीं हाइट होता नहीं, आप सब लोग जानते हैं, तो पाई आर क्यों हो जाएगी। तो देखिए दोनों तरफ से पाई से पाई कट जाएगा आपका, और थ्री से थ्री कट जाएगा, और जो आपकी मेटालिक कोन है उसकी हाइट दी गई है दस सेंटीमीटर और रेडियस दी गई है बीस सेंटीमीटर। तो रेडियस are के जगह हम बीस रखेंगे, बीस रखेंगे तो बीस का कहीं ना कहीं स्क्वायर होगा और मल्टीप्लाई कर देंगे हाइट जो दी गया है दस सेंटीमीटर, और इसको हम बराबर कर देंगे चार का पाई कट गया। और यहाँ पे देखिए बाल, सभी बाल जो हैं उनका डायमीटर दिया गया है फोर सेंटीमीटर। तो जब रेडियस कर निकालेंगे तो डायमीटर दोगुना होता है रेडियस का, तो कहीं ना कहीं रेडियस के लिए जो डायमीटर दिया गया है वो आधा हो जाएगा, और आधा कितना होगा, दो हो जाएगा, और दो का हम क्या कर देंगे, क्यों कर देंगे। तो आप देखेंगे एक क्यों है समझिए, तो आप देखेंगे कि बीस का स्क्वायर चार सौ हो जाएगा और इधर दस है तो चार हज़ार हो जाएगा कुल मिला के। हाँ, बीस का स्क्वायर चार सौ हो जाएगा, चार हज़ार हो गया। और इस साइड में आप देखेंगे दो दूना चार दूना आठ, आठ चौक बत्तीस। और जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो देखेंगे जब इसे डिवाइड कर देंगे इस साइड ला करके, आपको बोले थे कि डिवाइड करना होगा, तो अब जब डिवाइड करेंगे तो आपका ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा, यानी एक सौ पच्चीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसी तरह होगा जब किसी चीज़ को मेल्ट करके कोई नया चीज़ बनाया जा रहा है तो जो मेल्ट किया जा रहा है उसके वॉल्यूम से और जो नई चीज़ बन रही है उसके वॉल्यूम को डिवाइड कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे दिया गया है, क्या दिया है आगे देख लेते हैं। आपका थर्ड क्वेश्चन आ जाएगा और थर्ड क्वेश्चन ये बोला गया है, थर्ड क्वेश्चन बोल रहा है कि the height of a conical tank is sixty metre and diameter of it base is चौंसठ centimetre. The cost of painting it from outside at the rate of thirty five रुपये पर स्क्वायर मीटर में दिया है, पर स्क्वायर मीटर। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और ये एग्जाम में आया हुआ है, तो आप टेंशन ना लें, आएगा ही एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन। देखिए कैसे करते हैं इसको देख लेते हैं। सबसे पहला काम होगा आपको कि कौन बोला है, अभी आपको हम बताए थे कि कौन किस टाइप का होता है, आप समझ गए होंगे कि कौन इसको बोला जाता है। और कोन की कुछ ना कुछ हाइट होगी और ये इसको यहाँ से मिलाएंगे तो ये रेडियस होगी, और ये जो तिरछी लाइन है इसको स्लेंट हाइट बोला जाता है। और इसके बाहरी पोर्शन को हमें पेंट करना है, यानी इस, इस पोर्शन को पेंट करने के लिए बोल रहा है, समझ गए होंगे। और देखिए कैसे होता है ये, बोला है कि कोनिकल शेप है, उसका हाइट दिया है, सबसे पहले एच दिया है आपको, तो हमको कहीं ना कहीं एरिया निकालना होगा, इसका वक्र पृष्ठ एरिया निकालना होगा कोन का। और कोन के वक्र पृष्ठ एरिया को आप इंग्लिश वाले समझ ले क्या बोलते हैं, कर्व सरफेस एरिया, यानी जो उसके बाहर का जिस शेप, शेप में वो दिख रहा है उसका कर्व सरफेस एरिया हम निकाल देंगे। और जो कर्व सरफेस एरिया है वो निकालेंगे कितना सेंटीमीटर स्क्वायर आता है, फिर उसे मीटर स्क्वायर में हम चेंज करेंगे। अब देखिए मीटर स्क्वायर में चेंज क्यों करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो दिया गया है पैंतीस रुपया पर स्क्वायर मीटर दिया गया है, इसलिए हम उसे मीटर स्क्वायर में चेंज करेंगे। अब देखिए कैसे होता है। Height of a conical tank is set. अब इसका एरिया हम निकाल देते हैं, कोन का एरिया का फार्मूला होगा, कोन के एरिया का फार्मूला होगा पाई आर स्क्वायर एच, चाहे पाई आर स्क्वायर एच है तो सिलेंडर का एरिया हो गया। रुकिए थोड़ा, इसका एरिया हो जाएगा one by three pi R L. इसकी एरिया क्या होगी, pi R L, pi R L. देखिए आप एरिया और वॉल्यूम में कंफ्यूज ना हो, आर की कहीं ना कहीं यूनिट सेंटीमीटर होगी और एल की सेंटीमीटर होगी, और जब सेंटीमीटर सेंटीमीटर मल्टीप्लाई होगा तो सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। और जिस किसी के यूनिट में सेंटीमीटर या मीटर का स्क्वायर हो तो समझ जाइए वो कहीं ना कहीं किसी चीज़ का एरिया दिया गया है। और यदि सेंटीमीटर या मीटर के पावर में क्यूब हो यानी थ्री हो तो कहीं ना कहीं वो एरिया होगा, सरफेस वॉल्यूम होगा। वॉल्यूम कैसे होगा, क्योंकि वॉल्यूम में तीन यूनिट ली जाती है, लेंथ, विड्थ, हाइट। इसलिए यहाँ पे देखिए पाई का कोई यूनिट नहीं है, आर का आपका सेंटीमीटर है और एल का भी सेंटीमीटर है, तो सेंटीमीटर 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 स्क्वायर हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं ये हमारी एरिया है। अब इसको निकालेंगे कैसे देख लीजिए, पाई की वैल्यू हम रख देंगे बाईस बटे सात और आर की वैल्यू आपकी दी गई है, डायमीटर देखिए दिया है चौंसठ, तो डायमीटर को आधा कर देंगे तो कहीं ना कहीं आपको रेडियस मिल जाएगी, तो हो जाएगी बत्तीस। और जो एल है आपका ये तिरछी वाली लेंथ है यहाँ पे जो हम बताए थे, तो तिरछी लेंथ कैसे निकालेंगे देखिए यहाँ पे एक और काम अभी बचा है। आपकी आर दिया है और आपको एच दिया है, तो आप एल कैसे निकालेंगे देखिए, आप पाइथागोरस लगा देंगे यहाँ पे, और जैसे ही पाइथागोरस लगाएंगे तो एल निकालने के लिए एल यहाँ पे कर्ण का काम कर रहा है, आप समझिए अंडर रूट हो जाएगा आर का स्क्वायर, are का स्क्वायर मतलब बत्तीस का स्क्वायर आपका हो जाएगा, और बत्तीस के स्क्वायर में आपको हाइट के स्क्वायर, हाइट का कितना दिया है, हाइट आपका दिया है साठ दिया है, तो साठ का स्क्वायर हो जाएगा।
और इसको जब आप सॉल्व करेंगे, आप कर लीजिएगा साठ, जब आप सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, सिक्सटी एट, यानी अड़सठ इसकी वैल्यू आ जाएगी। यानी जो आपका तिरछी लेंथ है उसकी वैल्यू कितनी आ गई, अड़सठ। तो यहाँ पे हम अड़सठ कर देंगे और इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका आएगा तिरसठ सौ छत्तीस, ये किसमें आ गया, सेंटीमीटर स्क्वायर, तिरसठ सौ छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर में आ गया। और आप सब लोग भली भांति जानते होंगे कि एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर होता है और एक मीटर स्क्वायर यदि आपको निकालना है तो कहीं ना कहीं सौ का होल स्क्वायर से आपको डिवाइड करना होगा। तो इसको हम जब आप सौ के होल स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे, इसको सौ के होल स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे तो कहीं ना कहीं ये मीटर स्क्वायर में आ जाएगा। और इसे जब आप सॉल्व करेंगे तो आपकी वैल्यू आ जाएगी zero point six three three six, ये किस में आ जाएगा, मीटर स्क्वायर में आ जाएगा। और हमें यहाँ पे दिया है देखिए एक मीटर स्क्वायर की वैल्यू दी है पैंतीस रुपया और हमारी एरिया आ गई पॉइंट, हमारी एरिया आ गई लास्ट में निकल के देखिए zero point six three three six, ये किसमें आ गई, मीटर स्क्वायर में। इसमें हम जब पैंतीस से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि एक मीटर स्क्वायर की वैल्यू हमको दी गई है, पेंट करने में जो खर्च लगता है एक मीटर स्क्वायर का, उसकी वैल्यू दी गई है हमको पैंतीस रुपया। तो हम इतने मीटर स्क्वायर का हमको निकालना है तो कहीं ना कहीं पैंतीस से हम मल्टीप्लाई इसका कर देंगे, point six three three point six three three six, यानी तिरसठ सौ छत्तीस से मल्टीप्लाई कर देंगे। और इसको जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका आ जाएगा बाईस दशमलव वन सिक्स और ये किसमें आ जाएगा, रुपए में आ जाएगा। देखिए रुपए में कैसे आ गया, क्योंकि ये जो पैंतीस है ये रुपए की यूनिट है, तो ये हमारा रुपए में आ जाएगा, यानी आर एस बाईस दशमलव एक सात रुपये हमारा पेंट करने में खर्च लगेगा। और आप चारों ऑप्शन पे जब नज़र दौड़ाएंगे अपनी तो आप पाएंगे कि कहीं दिया है बावन रुपया अप्रॉक्स में, उनतालीस रुपया अप्रॉक्स में, और तो हम देखेंगे बाईस के आसपास कौन सा ऑप्शन आ रहा है। तो बाईस के आसपास हमारा थर्ड ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन आ रहा है, यानी तेईस दशमलव नौ चार अप्रॉक्स में आ रहा है, तो हमारा ये राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, क्या है अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपका ये है और ये भी काफ़ी शानदार क्वेश्चन है, इसको देख लेते हैं कैसे होगा। इसमें बोला गया है कि A cylindrical tank of diameter 35 centimeter is full of water. If 11 liter of water is drawn off, the water of level in the tank will drop by. यानी कहने का मतलब यह है, हिंदी वाले समझ लें कि ये बेलन टाइप एक बेलन टैंक है, बेलन की तरह एक टैंक है और उसका डायमीटर दिया गया है 35 सेंटीमीटर। वो पानी से भरा हुआ है और यदि 11 लीटर पानी उसमें से ड्रॉन ऑफ यानी बाहर निकाल दिया जाए या कहिए कि टंकी से निकाल दिया जाए, उससे पानी निकाल दिया जाए 11 लीटर, तो आपसे बोला जा रहा है कि water level in the tank will drop. तो कितने लीटर जो पानी आया, वो जो बाहर 11 लीटर निकाला गया, उससे जो टंकी पानी में पहले से था उससे कितना हाइट उसका कम हो गया, ये हमसे पूछना चाह रहा है कि कितने मीट कितने सेंटीमीटर उसका लेवल डाउन हो गया। ड्रॉप बोला है, डाउन बोला है। तो देखिए सबसे अच्छा तरीका है इसका निकालने का। आप कोशिश करिए कि आप देखिए कहीं ना कहीं पानी रखा है आपके उसमें सिलेंडर सिलेंड्रिकल टैंक में, तो कहीं ना कहीं वो लेंथ विड्थ हाइट तीनों कवर किया होगा, यानी वॉल्यूम की बात किया जा रहा है कहीं ना कहीं। तो इसका वॉल्यूम हम निकाल देते हैं। कैसे निकलता है वॉल्यूम? सिलेंडर का वॉल्यूम आप सभी लोग जानते हैं कि सिलेंडर का वॉल्यूम आपका हो जाता है pi r square h, pi r square h. तो पाई की वैल्यू हमारी बाईस बटे सात आ जाएगी और आर की आपको दी गई है, देखिए डायामीटर दिया है तो उसका आधा कर देंगे तो कहीं ना कहीं हमारा आर आ जाएगा, तो पैंतीस बटे दो कर देंगे और इसका स्क्वायर कर देंगे तो हमको क्या आ जाएगा, रेडियस आ जाएगा। और एच हमको निकालना ही है कितना लीटर ड्रॉप हो रहा है, और इसको हम इक्वल कर देंगे ग्यारह के। और देखिए ग्यारह कहीं ना कहीं लीटर में दिया है तो उसको हमको सेंटीमीटर में चेंज करना होगा ग्यारह को। तो सेंटीमीटर में चेंज करने के लिए पहले मीटर में चेंज करते हैं फिर सेंटीमीटर में करेंगे। देखिए यहाँ पे एक लीटर आप लोग सब जानते होंगे कि एक लीटर बराबर आपका होता है, नहीं एक लीटर नहीं, रुकिए, आप सब लोग जानते होंगे कि एक मीटर क्यूब कहीं ना कहीं वॉल्यूम है, इसलिए मीटर क्यूब में एक मीटर क्यूब की वैल्यू आपकी हो जाती है एक हज़ार लीटर। तो आपको लीटर से <clears throat> आपको लीटर से मीटर क्यूब में जाना है तो कहीं ना कहीं एक बटे एक हज़ार होगा, यानी इसको एक हज़ार से डिवाइड कर देंगे तो ये हमारा किस में आ गया, मीटर क्यूब में। अब हमें मीटर क्यूब से सेंटीमीटर क्यूब में जाना है, आप सब लोग जान रहे हैं मीटर क्यूब से सेंटीमीटर क्यूब में जाना है, यानी आपका ये जो ग्यारह है और आप समझ रहे हैं कि जो एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर होता है, आप सब लोग जानते होंगे। सौ का क्यूब कर देंगे और सौ का क्यूब जैसे ही कर देंगे तो आपको छः जीरो आ जाएंगे, छः जीरो नहीं ज़्यादा ही आ जाएंगे। और आप ऐसे करके इसे सॉल्व करिएगा, ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। तो आप देखेंगे कि आपकी जो एच आएगी यहाँ पे, वो कहीं ना कहीं एच की वैल्यू आपकी आ जाएगी ग्यारह सही तीन बटे सात सेंटीमीटर में आ जाएगी। इसको सेंटीमीटर में चेंज किया गया है। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, आप सॉल्व करिएगा इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन आ गया। टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन आप सब लोग जानते होंगे। टाइम एंड वर्क कैसे करेंगे, देखिए एक and B can do a piece of work in seventy two day. A और बी एक काम को कर रहे हैं, देखिए ए और बी एक काम को कर रहे हैं, ए और बी एक काम को कर रहे हैं कितने दिनों में, ए और बी एक काम को कर रहे हैं सेवेंटी टू डेज में, और बी और सी मिलके काम कर रहे हैं कितने दिन में, एक सौ बीस दिन में। और आपके जो सी और ए आ गए हैं वो काम कितने दिन में कर रहे हैं, नब्बे दिन में। इन तीनों का एलसीएम आपका तीन सौ साठ आ जाएगा, तीन सौ साठ क्या आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा। और इस एलसीएम में जब आप सेवेंटी टू से भाग देंगे तो कहीं ना कहीं सात पच्चीस पैंतीस पाँच आ जाएगा आपका। और जब आप वन ट्वेंटी से भाग देंगे तो आपका बारह तीन छत्तीस तीन आ जाएगा। और जब आप नब्बे से भाग देंगे तो चार आ जाएगा। और इन ये जो आपकी आई, ये हमारी इफिशियंसी है, और ये टाइम कितना लिया जा रहा है काम करने में वो है, और जो आपका तीन सौ साठ है ये हमारा टोटल वर्क है। तो आप समझिए इन तीनों को यदि आप ऐड करेंगे तो two A plus B plus C बराबर आपका आ जाएगा। अब इन तीनों सभी के एफिशिएंसी को जोड़ देंगे तो बारह आ जाएगा।
A plus B plus C बराबर आपका छः आ जाएगा, यानी तीनों की एफिशिएंसी आ गई छः। और यहाँ पे बोला गया है कि in how many days all the three together can do the work, यानी तीनों मिल करके जो टोटल वर्क है उसे कितने दिन में करेंगे। तो देखिए टोटल वर्क हमारा 360 है और जब तीनों मिल के करेंगे तो तीनों के एफिशिएंसी से हम डिवाइड कर देंगे और तीनों का एफिशिएंसी कितना आया है यहाँ पे छः है। छः से डिवाइड कर देंगे तो कहीं ना कहीं ये हमारा साठ आ जाएगा और साठ आपका राइट आंसर हो जाएगा। साठ कहाँ दिया है ऑप्शन नंबर सी में, तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और आज इतना करते हैं, वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, चलिए अगले पार्ट में करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।